कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पे था तब स्टोक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1,002 रुपए दोनो स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई क और करन्ट वेल्यू है यही फिगर चार्ट में देखते हैं यही एक लाख रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने percentage का return दिया दोनों stocks ने कितने percentage का return दिया winner है एक minute के लिए हम ये भी सोचना चाहिए कि दोनों stocks ने जैसा return पिछले साल सालों में दिया है वैसा ही अगर अगले साल सालों तक return दे तो उनकी value कहां पहुचेगी Thank you